गुड आफ्टरनून गाइस, मैं अभिनव श्रीवास्तव आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं सुधांशु इनोवेशन क्लासेस के ऑफिशियल एप्लीकेशन पर। दोस्तों आज आपका 13 अक्टूबर है और मैं अभिनव श्रीवास्तव, जैसा कि हम लोग बातें कर रहे हैं जिस विषय पर, आपके भारतीय संविधान एवं राज व्यवस्था पर, आज कुछ तकनीकी कारणों से मेरी क्लास थोड़ी लेट हो गई और आपके क्लासेस की टाइमिंग जो है वो जीएस की यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन की वो थोड़ा सा चेंज कर दी गई है। दो बजे से जो क्लासेस हमारी आपकी हुआ करती थी वो क्लासेस अब दोस्तों चार बजे से होंगी, यानी हमारी आपकी मुलाकात अब शाम चार बजे होगी। आशा करते हैं दोस्तों कि कल की जो बातें हुई थी, जिन कंटेंट पर हमारी आपकी चर्चा कल हुई थी, वो सब कुछ आप तक पहुंच चुका होगा, आप लोग उस पर अपडेट होंगे। तो चलिए उसी दिशा में आगे बढ़ते हैं। रत्नेश जी, वैभव सिंह, हरिओम पांडे और विकास यादव, अभिषेक चतुर्वेदी, आप सबको बेटा good afternoon and good evening also. चलिए आगे सीधे मुद्दे पर आते हैं। बातें हो रही थी कल भारतीय परिषद अधिनियम के बारे, यानी भारतीय परिषद अधिनियम 1861, 1861। गुड इवनिंग राम जी। तो दोस्तों 1861 की जो भारतीय परिषद अधिनियम था, कल हम लोगों ने आंशिक रूप से इस पर बात भी कर ली थी, क्योंकि ये अधिनियम कहीं न कहीं हमारे देश में एक व्यवस्था के शुभारंभ के लिए जाना जाता है। एक ऐसी व्यवस्था जो कि आज भी चली आ रही है, आज भी उसका इस्तेमाल कई बार सरकारें अपने हिसाब से न्यायपालिका और जो विधायिका है उसके लिए ऐसा प्रयास वो करती रहती हैं। उसमें अपनी बढ़ोतरी या यूं कह लीजिए कि उनका प्रभाव अभी भी कहीं ना कहीं ज्यादा हो जाता है। सबसे बड़ी चीज जो बात की गई दोस्तों, विकास चल गया, बिल्कुल चल गया। शशिबाला जी आप भी, आप सब लोगों को जो है गुड इवनिंग मेरी ओर से। मुद्दे पर आते हैं। तो बातें जो हो रही थी दोस्तों, आप जानते हैं कि भारतीय परिषद अधिनियम 1861 ने भारत में मंत्रिमंडलीय व्यवस्था का शुभारंभ किया, यानी कि मंत्रिमंडलीय व्यवस्था का प्रारंभ। इससे पहले हमारे यहां केवल मंत्री परिषद था, लेकिन मंत्रिमंडलीय व्यवस्था जो है वो 1861 के इस एक्ट से सामने आई है दोस्तों। माधुरी जी, राहुल वर्मा, अंकेश यादव और अशोक जी, आप सब लोगों को बेटा गुड इवनिंग। अशोक जी बहुत दिन बाद मुलाकात हो रही है आपसे, प्रणाम आपको भी।
चलिए, I think इस समय से कोई समस्या नहीं होगी और मुझे लगता है ये समय ज़्यादा मुफीद भी है, शाम का समय है। अभी तक शुरू में ही हमारी क्लास होती थी और बहुत से लोग ये क्लास अटेंड नहीं कर पाते थे, लेकिन अब ऐसी कोई समस्या उन्हें नहीं आनी चाहिए। एक चीज़ और जो मैं आपसे ज़रूर कहना चाहूँगा और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी भी है दोस्तों, कि अगर मूल विधि और भारतीय राज व्यवस्था तथा संविधान इन तीनों विषयों को मिला करके हम पूछे जाने वाले प्रश्नों की संख्या देखें तो आप पाएँगे कि इन प्रश्नों की संख्या नियर अबाउट पंद्रह से अधिक हो सकती है। तो आपको इस विषय पर ही सबसे ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, इस विषय पर ही सबसे ज़्यादा आपको फोकस करना पड़ेगा। अविनाश जी गुड इवनिंग बेटा। चलिए ठीक है, तो ये काम जो है यहाँ पर मंत्रिमंडलीय व्यवस्था का जो प्रारंभ हमारे देश में दिखाई देता है वो भारतीय परिषद अधिनियम 1861 से दिखाई देता है। चूँकि आप ये बात बहुत अच्छी तरह से जानते हैं दोस्तों कि गवर्नर जनरल जो था उस समय, गवर्नर जनरल, आप जानते हैं कि अठारह के the act for the good governance in India, इस अधिनियम ने गवर्नर जनरल के पद को वायसरॉय के पद में तब्दील कर दिया था। यानी अब गवर्नर जनरल नहीं कहा जाता था उसे, उस व्यक्ति को वायसरॉय कहा जाता था। वायसरॉय के पास एक ऐसी शक्ति आ गई, एक ऐसी शक्ति उसे दी गई जो कि आज भी हमारे देश में राष्ट्रपति जो कि उसी का प्रतिनिधित्व करता है, उसी पद और उसी कह सकते हैं डेजिग्नेशन की जो भी अधिकार थे, जो भी उसके राइट्स थे गवर्नर जनरल या वायसरॉय के, वो सब आज हमारे अधिकांश राष्ट्रपति में निहित हैं। ऐसे में कई बार जब सदन की कार्यवाही न चल रही हो, जब मंत्री परिषद की कोई बैठक आयोजित न हो रही हो और विधि निर्माण जरूरी रहा हो, विधि निर्माण मतलब कानून बनाना, अगर फिर भी विधि निर्माण करना है तो आप जानते हैं विधि निर्माण के लिए सर्वे सर्वा जो था, जो शक्तियाँ निहित थी वो सब वायसराय में निहित थी। वायसराय ही एक्चुअल में आपकी इन शक्तियों का वास्तविक प्रयोग करता था, विधि का, कानून बनाने का। अशोक कुछ कह रहे हैं, क्लास की टाइम चेंज होने के कारण मैं लाइव नहीं पा रहा हूं, ये मेरा रनिंग टाइम रहता है। अच्छा अशोक जी, कोई बात नहीं बेटा। अशोक कह रहे हैं कि पीसीएस में संविधान से जितने क्वेश्चन आए थे सब सही किए हैं। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत ही खुशी की बात है अशोक, और ये साबित करता है कि मैं जिन लोगों के साथ बात कर रहा हूं उनमें पूरी क्षमता है कि अगर मेरे द्वारा उन्हें कुछ डिलीवर किया जाएगा तो उसका इस्तेमाल वो अपने हित में पूरी तरह से कर पाएँगे। बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पर विधि निर्माण की जो शक्ति आज राष्ट्रपति के पास है, यानी राष्ट्रपति के दस्तखत के बिना जो अधिनियम कानून का रूप नहीं लेता, और ऐसी ही मिलती जुलती एक शक्ति वायसरॉय के पास थी, और वो शक्ति थी दोस्तों अध्यादेश जारी करने की। अध्यादेश जिसे इंग्लिश में हम लोग ऑर्डिनेंस के नाम से भी जानते हैं। तो अध्यादेश जारी करने की शक्ति राष्ट्र सॉरी गवर्नर जनरल या वायसराय के पास आ गई थी और इसे अधिकतम जो है छह माह के लिए जारी किया जा सकता था। यानी अधिकतम इसकी जो वैलिडिटी होती है, इसकी जो अवधि होती है, वो जो है दोस्तों वो आपकी सिक्स मंथ थी। अब यहाँ एक सवाल मैं आपसे पूछता हूँ आज के समय में, ये बताइए कि कोई भी गवर्नमेंट या राष्ट्रपति किसी विषय पर अधिकतम कितनी अध्यादेश जारी कर सकता है, कितनी बार? अशोक, आपसे मेरा सवाल है और मुझे विश्वास है बेटा कि आप इस सवाल का भी जवाब सही देंगे पूरी तरह से कि जो आपका राष्ट्रपति है, जो अध्यादेश राष्ट्रपति द्वारा जारी किया जाता है, इसे अधिकतम कितनी बार जारी किया जा सकता है किसी विषय पर? अच्छा, यहाँ कुछ और भी माधुरी कह रही हैं, टाइम बता दीजिए कि कब कब कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है, क्लास छूट जा रहा है। माधुरी बेटा, मैं और क्लासेस के बारे में तो नहीं कह सकता, मैं सिर्फ अपना दायित्व तो ले सकता हूँ। और हमारी क्लास की टाइमिंग जो होगी बेटा वो चार बजे से पाँच बजे तक की होगी, यानी शाम को। यही समय रहेगा हमारा और इसी समय पर हमारी और आपकी मुलाकात होगी। देवांग पूछ रहे हैं कि मूल विधि और संविधान के लिए कौन सी किताब अच्छी होती है? बेटा किताबें सब अच्छी होती हैं देवांग, कोई भी किताब बेकार नहीं होती, हर किताब से आप कुछ ना कुछ सीख सकते हैं। लेकिन शायद अब वक्त ऐसा नहीं रह गया है कि आप यहाँ पर किताबों को कंसल्ट कर सकें। आपकी तैयारी को धार देने का समय है और वो केवल और केवल प्रैक्टिस से ही हो पाएगा। तो किताबें पढ़ने के बजाय, नोट्स पढ़ने के बजाय आप प्रैक्टिस पर फोकस करें तो ज़्यादा आपको फायदा दिखेगा उसका। चलिए आगे देखते हैं। तो मेरे सवाल का जवाब नहीं आया कि कोई भी राष्ट्रपति या कोई भी गवर्नमेंट किसी विषय पर अधिकतम कितने अध्यादेश जारी कर सकती है। सिर्फ इतना सवाल मैंने पूछा दोस्तों, अगर आप इसे बता लेंगे तब हम आगे बढ़ जाएँगे, यानी अगले भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे की बात हम कर लेंगे आपसे। हाँ, भारतीय परिषद अधिनियम इसी की बात हो जाएगी, अठारह सौ बानवे पर मैं आ जाऊँगा। लेकिन ये जवाब नहीं आ रहा है, ध्यान दीजिएगा, कोई भी आंसर नहीं कर रहा है मुझे अभी इस पर कि कितनी बार अधिकतम अध्यादेश जारी किया जा सकता है किसी विषय पर। कोई जवाब नहीं। अच्छा, देवांग कुछ और भी कह रहे हैं, Hindi, reasoning, GS, sociology and maths. चलिए बढ़िया है, अगर ऐसा समय है तो शायद देवांग को ये जानकारी है। माधुरी जी, आपके कमेंट बॉक्स में ये चीज़ें स्पष्ट हैं, आप देख लीजिए और शायद आपकी समस्या हल हो जाएगी। भाई इन सब बातों को विराम दीजिए और मेरे सवाल का भी आंसर दीजिए, नहीं तो मैं अपने आप को हाशिए पर महसूस कर रहा हूं। भाई कह रहे हैं अशोक कि यदि संसद किन्हीं कारणवश नहीं चल पाता है तो अध्यादेश का समय बढ़ाया जा सकता है।
आगे अशोक कह रहे हैं कि एक बार जारी कर सकते हैं, लेकिन अशोक यहाँ पर अगर आपके पिछले स्टेटमेंट्स को देखा जाए तो उस हिसाब से एक बार वाली बात नहीं की जाएगी। देखिए, ये कोई लिमिट नहीं है बेटा, अभी तक सिर्फ सेबी यानी security exchange board of India के गठन के संबंध में तीन बार अध्यादेश का हमें विवरण मिलता है, लेकिन चूँकि ये सरकार के पास एक ऐसा अधिकार है जिसमें गैर मौसमी टाइम में भी, अब यहाँ गैर मौसम की बात कर रहा हूँ, सीजन नहीं है, ऑफ सीजन में भी जहाँ कानून नहीं बनते उस सीजन की बात मैं कर रहा हूँ, तो ऑफ सीजन में भी सरकार इस अध्यादेश के माध्यम से कानून बनाने का रास्ता साफ कर सकती है। और ये जो बात आप कह रहे हैं बेटा एक बार, ऐसा नहीं अशोक, एक बार नहीं, और शशिबाला यहाँ जो तीन बार मैंने लिखा है ये भी इसकी कोई अंतिम लिमिट नहीं है। इस संबंध में राष्ट्रपति अपने विवेकाधिकार से निर्णय लेता है कि वो जितनी बार आवश्यक समझे उतनी बार अध्यादेश जारी कर सकता है, तब तक किया जा सकता है जब तक कि जिस पर्पस से वो अध्यादेश जारी किया जा रहा है वो पर्पस पूरा ना हो जाए। ये बात ध्यान में रखिएगा। लेकिन अभी तक जो अधिकतम विवरण हमें प्राप्त हुआ है वो विवरण बेटा केवल तीन बार का है, और वो तीन बार का जो विवरण है वो सेबी के गठन के संबंध में है। ठीक है, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और अपने अगले अधिनियम यानी भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे की बात कर लेते हैं बेटा। बस हम अब जल्दी ही संवैधानिक विकास के इतिहास को खत्म कर लेंगे और सीधे-सीधे हम संविधान सभा आदि में पहुँच जाएँगे। रत्नेश जी चलिए, ये बात आपको समझ में आ गई, बहुत अच्छे। तो अठारह सौ बानवे की जो सबसे खास बात है विकास, रत्नेश, शशिबाला और अशोक, आप सभी लोग एंड मैनी मोर जो भी उपलब्ध हैं उन सबसे मेरा कहना है कि भारतीय परिषद अधिनियम की जो सबसे खास बात थी वो थी हमारे देश में निर्वाचन पद्धति का प्रयोग किया जाने लगा। यानी निर्वाचन पद्धति का जो है वो आरंभ हमारे देश में वो अठारह सौ बानवे के इस भारतीय परिषद अधिनियम से ही देखने को मिलता है। ठीक है, लेकिन ये बात ध्यान रखिए दोस्तों कि हमारे कहीं भी किसी व्यवस्था की अगर बात की जाए तो भले ही हमने निर्वाचन पद्धति का आरंभ किया, लेकिन कहीं पर भी निर्वाचन शब्द का इस्तेमाल देखने को नहीं मिलता है। याद रखिए, निर्वाचन शब्द का प्रयोग नहीं किया जाता था तब भी, जबकि निर्वाचन पद्धति का प्रारंभ हमारे देश में अठारह सौ बानवे के भारतीय परिषद अधिनियम से किया गया। और जो बजट हुआ करता था दोस्तों, आप जानते हैं कि जो निर्वाचक क्षेत्र थे, मैं यहाँ इस बात की स्पष्ट कर दूँगा, कोई बात नहीं अशोक, जानकारी नहीं थी, I think अब आपको जानकारी हो गई होगी इस बारे में। तो आगे की चीज पर भी ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर जो निर्वाचक क्षेत्र थे वो निर्वाचन क्षेत्रों को दो हिस्सों में बांटा गया था, और वो दो हिस्से जो थे दोस्तों वो आपके सामान्य निर्वाचन क्षेत्र थे और एक था आपका विशिष्ट निर्वाचन क्षेत्र। यानी संपूर्ण भारत को निर्वाचन की दृष्टि से दो हिस्सों में बांटा गया, एक था सामान्य निर्वाचन क्षेत्र और दूसरा आपका विशिष्ट निर्वाचन क्षेत्र। अब सामान्य निर्वाचन क्षेत्र में कौन आ सकता था? तो यहाँ ध्यान देना है आपको, इसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई और एंग्लो इंडियन समुदाय के लोगों को शामिल किया गया था। यानी ये सभी लोग जो है दोस्तों, ये सब सामान्य निर्वाचन क्षेत्र के अंतर्गत आते थे। लेकिन यहाँ जो विशिष्ट निर्वाचन क्षेत्र, अब आप समझिए सीनियर कौन है, विशिष्ट कौन है, जिसके पास बाहुबल था, जिसके पास पावर था, जिसके पास पैसा था। जैसे अलग-अलग हम भूस्वामी की बात कर लें, जो भूस्वामी हुआ करते थे उनका नाम भी इसी के अकॉर्डिंग लिया जा सकता है। जो अलग-अलग देश में विश्वविद्यालय थे, जो यूनिवर्सिटीज थीं, वो सभी लोग यानी विश्वविद्यालय तथा व्यापार मंडल आदि जो थे, विश्वविद्यालय और व्यापार मंडल, इन सबके सदस्यों को विशिष्ट निर्वाचन के अंतर्गत रखा जाता था। सर्वेश, मैं इस बात को समझ नहीं पाया बेटा, क्या कहा है आपने, इसको थोड़ा और क्लियर करके मुझे बताइएगा स्पेलिंग को, स्पेलिंग मिस्टेक है। तो सामान्य निर्वाचन क्षेत्र और विशिष्ट निर्वाचन क्षेत्र, आपसे सवाल यह पूछा जाएगा कि हमारे देश में निर्वाचन पद्धति का आरंभ कब हुआ पहली बार, तो आप कहेंगे कि यह प्रारंभ जो है अठारह सौ बानवे के भारतीय परिषद अधिनियम में हुआ। लेकिन मैंने आपको अभी-अभी बताया कि इस अधिनियम में कहीं भी निर्वाचन शब्द का प्रयोग नहीं किया गया। दूसरी बात, यहाँ पर निर्वाचन क्षेत्र को दो हिस्सों में बांट दिया गया, सामान्य निर्वाचन क्षेत्र और विशिष्ट निर्वाचन क्षेत्र। सामान्य निर्वाचन क्षेत्र में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई और एंग्लो इंडियन समुदाय के लोगों को शामिल किया गया था, जबकि विशिष्ट निर्वाचन क्षेत्र में भूस्वामी, विश्वविद्यालय और व्यापार मंडल आदि को शामिल किया जाता था। सबसे बड़ी चीज कि सिख, तीन नाम मैं लूँगा बेटा, सिख, ईसाई और एंग्लो इंडियन तथा यूरोपियन के लिए पृथक निर्वाचन सिद्धांत का विस्तार इसी अधिनियम में किया गया था पहली बार। सर्वेश कुछ कह रहे हैं, सर्वेश कह रहे हैं कि केंद्रीय विधान परिषद में वार्षिक बजट पर बहस करने और प्रश्न पूछने का अधिकार भारतीयों को मिला। बिल्कुल बेटा, ये बात हम आगे जरूर करेंगे और ये तभी होगा जब हम लोग केंद्रीय बजट और जो प्रांतीय बजट है उन्हें अलग कर देंगे। यानी ये काम यहाँ पर किया गया पहली बार। सबसे पहले तो यहाँ पर केंद्रीय बजट और प्रांतीय बजट को अलग कर दिया गया, यानी राज्यों का बजट अलग हो गया और केंद्र सरकार का बजट अलग हो गया। एक बात और यहां पर ध्यान देना पड़ेगा आपको कि केंद्रीय विधानमंडल को जो संबंधित विषयों में कानून बनाने का अधिकार था, याद रखिए केंद्रीय विधानमंडल को, यानी यहां पर विधानमंडल प्रणाली की शुरुआत मैंने आपको पहले ही बता दी 1861 में। तो जो केंद्रीय विधानमंडल था इसे अलग-अलग विषयों पर कानून निर्माण की शक्ति तो दे दी गई, लेकिन अंतिम रूप से जो निर्णय लिया जाता था बेटा, वो अंतिम निर्णय अंततः वायसरॉय का ही होता था। तो वायसरॉय का निर्णय अपने आप में सुपीरियर था, सबसे बड़ा था। विधानमंडल यहां पर प्रभावी नहीं मानी जा सकती। विधानमंडल के पास यद्यपि कानून निर्माण की शक्तियां तो दी गईं, लेकिन अंतिम निर्णय वायसरॉय को दे दिया गया। और ये एक तरह से संकेत है दोस्तों कि वायसरॉय अभी भी विधि निर्माण के संबंध में सर्वेसर्वा था, विधि निर्माण के संबंध में एक ऐसी अथॉरिटी था जिसकी अनुमति के बिना कोई भी कानून अपना रूप न ले पाता। ठीक है, आगे इसमें जो बात सर्वेश ने कही है वो भी ध्यान देना है दोस्तों कि ये जो केंद्रीय बजट आपने देखा, केंद्रीय बजट को प्रांतीय बजट दोनों को अलग कर दिया गया। इस पर मंत्री परिषद के जो सदस्य थे, जो विधान परिषद के सदस्य थे, उन सदस्यों को पूरक प्रश्न यानी सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछने का अधिकार दिया गया। यानी पूरक प्रश्न पूछने का जो अधिकार था वो इन्हें प्राप्त हो गया। और आप कह सकते हैं कि विधानमंडल, एक चीज तो यहां पर विधानमंडल है और एक चीज है आपका विधान परिषद, ये दो चीजें हैं। तो कहीं ना कहीं विधानमंडल और विधान परिषद को हम लोग द्वैध शासन प्रणाली के रूप में जानते हैं। आप मुझे बताएं कि इस द्वैध शासन प्रणाली का जनक किसे माना जाता है? कौन सा व्यक्ति है जिसे विधानमंडल और विधान परिषद के रूप में द्वैध शासन प्रणाली के जनक के तौर पर देखा जाता है हमारे देश में? क्वेश्चन एकदम सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको यहां पर, क्योंकि एक एक पॉइंट, एक एक लाइन आपकी क्लियर होनी चाहिए और वो हो रही है। ठीक है, किंतु निर्वाचन का अधिकार नहीं दिया गया। बिल्कुल बेटा दुर्गेश, ये जवाब आपका सही है कि इनको बजट पर, जो परिषद के सदस्य थे वो बजट पर पूरक प्रश्न यानी सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछ सकते थे, लेकिन उन्हें यह अधिकार बिल्कुल भी नहीं था कि वो लोग जो है कोई आ, या उसके निर्वाचन में हिस्सा ले पाते। विधान परिषद या विधान जो आपका मंडल था उसके निर्वाचन में हिस्सा लेने का कोई अधिकार उनके पास नहीं था। तो यहाँ ध्यान देना है आपको, तो बजट पर पूरक प्रश्न पूछने का अधिकार उन्हें दे दिया गया विधानमंडल के सदस्यों को। पर एक बात और यहाँ पर आपको ध्यान देना है, कोई भी अगर सार्वजनिक मुद्दा होता तो सार्वजनिक मुद्दों पर अगर उन्हें सवाल पूछना था तो उसके लिए उन्हें छह दिनों की पूर्व सूचना देनी पड़ती थी। बजट पर तो उन्हें पूरक प्रश्न पूछने का अधिकार दिया गया, सार्वजनिक प्रश्नों पर भी, सार्वजनिक प्रश्नों पर भी प्रश्न पूछने का अधिकार या सार्वजनिक विषयों पर भी प्रश्न पूछने का अधिकार। लेकिन यहाँ ध्यान देना है आपको कि यह अधिकार केवल तब प्रभावी था दोस्तों जब वो छह दिनों की पूर्व सूचना दे देते थे। उन सवालों की सूची उन्हें देनी होती थी जो सवाल उन्हें पूछना पड़ता है। उदाहरण के तौर पर आज की हमारी संसदीय प्रणाली में आप लोग तारांकित, अतारांकित जैसे प्रश्नों को सुनते हैं संसदीय कार्यवाही के दौरान, तो वही चीज यहाँ पर भी थी। कुछ प्रश्न है जिनकी सूची लिखित देनी होती है, कुछ प्रश्न ऐसे हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि उसका उत्तर लिखित में दिया जा सकता है या मौखिक में दिया जा सकता है। तो ये सारी चीजें हम लोगों को जो है वो यहीं इसी भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे में देखने को मिलती हैं। एक बात और जान लीजिए, चूँकि यहाँ पर सरकार का आकार धीरे-धीरे बढ़ रहा था दोस्तों, इसीलिए जो विधानमंडल थी, इस विधानमंडल में सदस्यों की संख्या की अगर बात की जाए तो विधानमंडल में सदस्य संख्या अधिकतम और न्यूनतम सीमित कर दी गई थी। अगर आपसे कहा जाता मिनिमम संख्या इसकी तो आप कहते आठ, और अगर कहता मैक्सिमम संख्या तब ये हो जाती दोस्तों ट्वेंटी यानी कि बीस। यानी विधानमंडल में अधिकतम बीस और न्यूनतम आठ सदस्य हो सकते थे। यहाँ विधानमंडल के सदस्यों को सार्वजनिक विषयों पर भी प्रश्न पूछने का अधिकार दिया गया, लेकिन छह दिनों की पूर्व सूचना पर। बजट पर उन्हें सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछने का अधिकार तो मिला, उस पर बहस का अधिकार तो मिला, लेकिन वो उसमें निर्वाचन में हिस्सा नहीं ले सकते थे। और हमारे देश में विधानमंडल तथा विधान परिषद प्रणाली की शुरुआत हुई, जो अपने आप में एक तरह से दोहरा शासन है, द्वैध शासन है। तो आप मुझे बताएँ कि इस द्वैध शासन प्रणाली का जनक किसे माना जाता है? ये एक सवाल का जवाब अगर आप दे लेंगे दोस्तों तो मुझे और ज्यादा विश्वास होगा आप पर, थोड़ा सा विश्वास बढ़ेगा ही कि हाँ, सिर्फ किताबों में दिखाई दे रही चीजें, जो लाइनें लिखी गई हैं, आप केवल उन लाइनों को नहीं देखते हैं, उन लाइनों को नहीं पढ़ते हैं, बल्कि उन लाइनों में कही गई जो बातें होती हैं, उन पंक्तियों के बीच की, उन पंक्तियों के बीच की बातों को भी सुनने में आप सक्षम हैं।
तो दो बातें, एक तो विधान मंडल गठित हुए और दूसरा विधान परिषद। ये दो बातें आपको दिखाई देती हैं, विधान मंडल और विधान परिषद। और सबसे बड़ी चीज कि यहाँ पर आपके इन दोनों में शासन को ही हम लोग कहते हैं द्वैध शासन। इसी को हम लोग द्वैध शासन प्रणाली कहते हैं दोस्तों। और शायद आपके कमेंट बॉक्स में अब तक इसका आंसर आ चुका होगा कि भारत में द्वैध शासन प्रणाली यानी विधानमंडल और विधान परिषद, इन दोनों की स्थापना का श्रेय, इस व्यवस्था का श्रेय किसे दिया जाता है। तो ये सवाल है, इसको भी आप देखिए और तब हम लोग आगे बढ़ जाएँगे एक अगले सिस्टम में, एक अगले व्यवस्था में। एक चीज और, महिलाओं की बात आ रही है, मैं ये महत्वपूर्ण पॉइंट भूल रहा हूं, जो है महिलाओं को मताधिकार भी यहीं दिया गया। महिलाओं को पहली बार मत डालने का जो अधिकार मिला वो भी यहीं पर मिला दोस्तों, यानी कि 1800 आपके बानवे के इस अधिनियम में, जिसे हम भारतीय परिषद अधिनियम के नाम से जानते हैं। तो महिलाओं को यहां पर आ, मताधिकार पहली बार दिया गया। और अगर द्वैध शासन प्रणाली वाला ये सवाल पूछता है दोस्तों, तो याद रखिए ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, शायद आप लोग इस नाम से वाकिफ हों भी या शायद आप वाकिफ ना भी हों। तो याद रखिए भारत में द्वैध शासन प्रणाली का जनक माना जाता है दोस्तों लियोनेल कर्टिस को। फिर से मैं नाम ले लेता हूं, द्वैध शासन प्रणाली का जनक भारत में माना जाता है लियोनेल कर्टिस को, जिसके बारे में आप कह सकते हैं कि विधानमंडल और विधान परिषद जैसी व्यवस्थाओं को भारत में लागू करने का श्रेय इसी व्यक्ति को जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब हम अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। एक चीज और आप जानते हैं दोस्तों कि हमारे देश में अभी तक की जो व्यवस्था थी वो व्यवस्था लंबे समय से चली आ रही थी और तमाम विषमताओं के बावजूद भी ये सिस्टम धीरे-धीरे क्रमिक रूप से आगे बढ़ रहा था। यानी अब तक संवैधानिक गठन के इतिहास को और संवैधानिक गठन की प्रक्रिया को जिस रफ्तार से लेकर के हम लोग चल रहे थे, शायद इसमें कुछ भी अब ऐसा जटिल नहीं रह गया जिसके लिए हम लोगों को अपनी रफ्तार बहुत धीमी करनी पड़े। अब हम आगे बढ़ेंगे। अठारह सौ बानवे के उस एक्ट के बाद हमारे देश में एक ऐसा भी अधिनियम आया जिसके बारे में कुछ लोगों ने कहा था, जिसमें एक नाम आता है, आप मुझे बताएँगे ये कथन किसका है। हम वास्तव में नाग के दांत बो रहे हैं। हम वास्तव में नाग के दांत बो रहे हैं, जिसके परिणाम भयानक होंगे। ये ये स्टेटमेंट, ये एक कथन है दोस्तों, और मैं जानना चाहता हूं कि ये कथन किसका है, क्योंकि जिसका भी ये कथन है, अंततः भारतीय परिषद अधिनियम की बात मैं कर रहा हूं, इंडियन काउंसिल एक्ट है इसको बोलते हैं हम लोग। तो भारतीय परिषद अधिनियम 1909 के नाम से भी हम इसे जानते हैं, और इसी को आप सभी मार्ले मिंटो सुधार भी कहकर बुलाते हैं। ये चीज मार्ले मिंटो सुधार, क्योंकि उस समय जो थे दोस्तों लॉर्ड मार्ले जो थे वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे। यानी ये जो थे, आप जानते हैं कि हम लोगों ने कल ही पढ़ा था कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद भारत में जो व्यवस्था थी वो बदल गई। अब सीधे तौर पर आपका बोर्ड ऑफ कंट्रोल बीओसी और, और बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर, दो चीजें थी, बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर, ये दोनों हम आपको पहले भी बता चुके हैं। इन दोनों को समाप्त कर दिया गया और इसे समाप्त करके इन दोनों की शक्तियां एक व्यक्ति के हाथ में स्थानांतरित कर दी गई, और वो था भारत सचिव यानी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। तो वो जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे सन 1909 में, वो थे आपके लॉर्ड मार्ले, जबकि जो मिंटो थे, लॉर्ड मिंटो, वो उस समय भारत के वायसरॉय हुआ करते थे। तो सन 1909 में भारतीय परिषद अधिनियम जो आया दोस्तों, इसने भारत में निर्वाचक मंडल के लिए अलग से सुविधा दे दी गई। ये बात आप अच्छी तरह से जानते हैं, यानी भारत में निर्वाचन मंडल के लिए अलग से सुविधा दे दी गई। एक बात और, सन 1906 में एक ऐसी घटना हमारे देश में हुई जिसने कहीं ना कहीं विभाजन की लकीर उसी वक्त खींच दी। अंग्रेजों ने चूंकि, अ, नवाब सलीमुल्ला, कुछ नाम मिलेंगे आपको, नवाब सलीमुल्ला, मोहसिन उल मुल्क और वकारुल मुल्क, तीन नाम ध्यान दीजिएगा, वकारुल मुल्क, दूसरा नाम मोहसिन उल मुल्क, और एक नाम और आपको मिलेगा, वो नाम है दोस्तों नवाब सलीमुल्ला का।
और ये वही तीन लोग थे जिन्हें ये लग रहा था कि बहुसंख्यक हिंदू राष्ट्र में उन अल्पसंख्यक मुस्लिमों के हित सुरक्षित नहीं है, इसलिए उन्हें हाशिए पर न ढकेल करके, जैसा उनकी मांग थी, जैसे उनके शब्द थे, उन्हें सरकार बनाने में यानी सत्ता परिवर्तन की प्रक्रिया में हिस्सा बनाया जाए। और इसी के लिए सन 1906 में उन लोगों ने मुस्लिम लीग के गठन का प्रस्ताव रखा और 1906 में उसकी ये मांग मान ली गई। हालाँकि मुस्लिमों के लिए अलग से आरक्षण, निर्वाचन के लिए अलग से उन्हें जो आठ सीटों पर आरक्षण दिया गया, जो आठ सीटों पर उन्हें रिजर्वेशन दिया गया था दोस्तों, उसी के बारे में यह कहा जाता है कि लॉर्ड मार्ले ने बोला, हम वास्तव में नाग के दांत बो रहे हैं जिसके परिणाम भयानक होंगे। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है। चलिए देख लेते हैं दोस्तों, शशिबाला क्वेश्चन पूछने की शक्ति दी गई, लेकिन बेटा बिल्कुल क्वेश्चन पूछने की शक्ति दी गई, पर उन विषयों पर जिस पर यह शक्ति मिली, छह दिनों की पूर्व सूचना पर ही उन्हें यह अधिकार था। लॉर्ड मिंटो मनोनीत परिषद, चलिए ठीक है। और शशिबाला, लियोनल कर्टिस, वैभव, बिल्कुल बेटा वो जवाब हम आपको दे चुके हैं लियोनल कर्टिस का। और इसी को भारत में जो है द्वैध शासन का जनक कहा जाता है, ठीक है। और ये जो स्टेटमेंट आपने लॉर्ड मार्ले वाला पढ़ा, ये मैंने आपको अभी बताया कि हम वास्तव में नाक के दांत बोल रहे हैं, और ऐसा उसने केवल और केवल किसके गठन के लिए कहा था, मुस्लिम लीग के गठन के लिए कहा था। ठीक है शशि बालाजी, मैं इसे थोड़ा और बड़ा लिखने का प्रयास करूँगा बेटा। तो ऐसा उसने जो है मुस्लिम लीग के गठन के लिए कहा था, क्योंकि मुस्लिम लीग का गठन और आगे चल करके उन्हें अलग से अपने लिए जो निर्वाचन हेतु सीटों की मांग उन्होंने की, और वो मांग आगे चल करके कहीं ना कहीं देश के विभाजन की, हिंदू और मुस्लिम के बीच की जो एक एकता थी जो लंबे समय से चली आ रही थी, उस एकता को समाप्त कर दिया था इसने, इस कदम ने। ठीक है। और ऐसा लॉर्ड मिंटो ने मार्ले के, मार्ले को लिखा था। दरअसल लॉर्ड मार्ले ने मिंटो को लिखा था बेटा, ऐसा नहीं है। ठीक है, चलिए इसको ध्यान में रखिएगा। तो पहली बार जो है निर्वाचन मंडल के लिए भी अलग से सुविधा यहाँ पर दी गई। तो मुस्लिमों को अलग से निर्वाचन मंडल के लिए सुविधा हम लोगों ने सन 1909 के मार्ले मिंटो सुधारों में दी। हालाँकि हम इसे सुधार कह तो रहे हैं, लेकिन ये कोई सुधार नहीं था, बल्कि एक व्यवस्थित सुधरी हुई व्यवस्था को बर्बाद कर देने की एक तरह से कोशिश थी, एक तरह से प्रयास था बेटा। तो ये प्रयास जो है उस समय किया गया था इन लोगों के द्वारा, और इसको चाहे जितनी भी आलोचना की जाए वो कम है, क्योंकि इस प्रयास ने शायद हमारे देश में हिंदू और मुस्लिम के बीच की लकीर को एक चौड़ी खाई में तब्दील कर दिया था। ठीक है, एक बात और, यहाँ ये चीज स्पष्ट किया गया, दो लोग थे ऐसे जिनको भारतीय परिषद में सदस्य के रूप में जो है नियुक्त किया गया था। इसमें एक नाम आपको मिलता है के जी गुप्ता का ये पहले व्यक्ति थे और दूसरा नाम हमें जो मिलेगा दोस्तों, वो दूसरा नाम हमें मिलता है सैयद हुसैन बिलग्रामी का। ये दो लोग ऐसे थे जिनको उस समय जो आपकी परिषद हुआ करती थी, जिसे हम लोग भारतीय परिषद कहते थे, उसमें शामिल किया गया था इन दो भारतीयों को। यानी ये ऐसे दो भारतीय थे दोस्तों जिन्हें आपके परिषद में सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया था। तो अगर आपसे पूछता है कि निर्वाच सॉरी भारतीय परिषद में यानी इंडियन काउंसिल में, चूंकि ये एक्ट भी इंडियन काउंसिल एक्ट ही माना जा रहा है इसलिए भी, तो भारतीय परिषद में पहली बार भारतीयों को शामिल करने का निर्णय कब लिया गया? तो आपका जवाब 1909 का मार्ले मिंटो सुधार होगा। किन दो लोगों को इसमें शामिल किया गया? तो आप नाम लेंगे केजी गुप्ता और सैयद हुसैन बिलग्रामी का। एक बात और दोस्तों, तीसरा नाम आएगा आपके सत्येंद्र सिन्हा का। सत्येंद्र सिन्हा का दोस्तों, क्योंकि सत्येंद्र सिन्हा को उस समय हमारा जो विधि सदस्य के रूप में, यानी पहली बार प्रथम भारतीय इनको कहा जाता है, प्रथम भारतीय जो कि आपके आ, कह सकते हैं कि विधि सदस्य के रूप में नियुक्त हुआ, यानी प्रथम भारतीय जो विधि सदस्य के रूप में नियुक्त हुआ। यानी सत्येंद्र सिन्हा का नाम इंपॉर्टेंट है, सैयद हुसैन बिलग्रामी और केजी गुप्ता, ये तीन लोग जो हैं बेटा, ये 1909 के मार्ले मिंटो सुधार में ही इनका नाम हमें सबसे पहली बार देखने को मिलता है। और परिषद के सदस्यों को मैंने आपसे बताया कि पूरक प्रश्न पूछने का अधिकार तो उन्हें दे ही दिया गया था। एक बात और, जो उस समय केंद्रीय व्यवस्थापिका थी हमारे देश की, यानी केंद्रीय व्यवस्थापिका, उसमें जो है सदस्य संख्या उस समय तक बढ़ करके बहुत अधिक हो गई थी। अधिक से मतलब कुल सदस्य संख्या केंद्रीय व्यवस्थापिका में हो गई थी दोस्तों आपकी 69, यानी उनहत्तर सदस्य यहां पर थे। और इन उनहत्तर सदस्यों में से दोस्तों सैंतीस जो थे आपके वो सरकारी सदस्य थे, और बाकी की अगर बात की जाए तो बाकी जो बत्तीस थे ये आपके गैर सरकारी सदस्य थे।
यानी सरकारी सदस्यों की संख्या सैंतीस और गैर सरकारी सदस्यों की जो संख्या थी वो आपकी बत्तीस थी। अब इसको भी, इस बत्तीस को भी हम लोग दो हिस्सों में बांट देते हैं, एक सत्ताईस और एक जो है वो आपका पांच है। इसमें से जो सत्ताईस थे दोस्तों, ये सारे सत्ताईस सरकारी सदस्य थे जिनके निर्वाचन में अंग्रेजों की भूमिका सबसे ज्यादा हुआ करती थी, सबसे अहम हुआ करती थी। ठीक है, हाँ, ये बात ध्यान में रखिएगा। जबकि यहां पर जो आपके पांच सदस्य थे दोस्तों, ये पांच सदस्य आपके नामित थे। यानी कि आप यहां स्पष्ट समझ सकते हैं कि गैर सरकारी सदस्यों में सत्ताईस सदस्य आपके गवर्नमेंट सरकारी सदस्य थे, या यूं कहिए कि ये सरकारी क्या थे, चुने हुए सदस्य थे। ये सारे सदस्य जो थे वो आपके चुने हुए सदस्य थे और पांच सदस्य जो हुए वो नॉमिनेट हुए। एक बात और, इसी सत्ताईस सीट में से आठ सीटें पहली बार मुस्लिम लीग के लिए आरक्षित कर दी गईं। यानी धर्म के आधार पर निर्वाचन की व्यवस्था को आपके देश में पहली बार सन उन्नीस सौ नौ के मार्ले मिंटो सुधारों में लागू किया गया। और इस व्यवस्था ने वर्तमान में अगर देखा जाए तो जिस तरह से हमारे देश में राजनैतिक प्रणाली विद्यमान है और ये प्रणाली आज भी लंबे समय यानी पिछले करीब सत्तर पचहत्तर सालों से अबाध रूप से चलती चली आ रही है, ये व्यवस्था सन उन्नीस सौ नौ के मार्ले मिंटो सुधारों में हमें देखने को मिलती है। एक बात और जान लें, और मूल रूप से गवर्नर जो होते थे उनकी शक्तियां बहुत अधिक थीं। गवर्नर से मेरा मतलब गवर्नर जनरल, और गवर्नर जनरल जो अठारह सौ अट्ठावन के the act for good governance in India, इस एक्ट के माध्यम से बदल चुका था वायसरॉय में, उसे व्यवस्थापिका में किसी भी प्रस्ताव को ठुकराने का अधिकार दिया गया था। यानी ये स्पष्ट करता है दोस्तों कि कहीं ना कहीं हमारे देश में अभी भी जो वायसरॉय था, भले ही पूरी सत्ता का डिसेंट्रलाइजेशन करने की बात कही जा रही हो, पूरी सत्ता के विकेंद्रीकरण की बात कही जा रही हो, लेकिन सत्ता का केंद्रीकरण हमें स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। यानी ये था दोस्तों उन्नीस सौ नौ का मार्ले मिंटो सुधार। और मुस्लिम लीग के लिए पूछता है कितनी सीटें रिजर्व की गई, तो आपका जवाब होगा आठ सीटें। कुल केंद्रीय व्यवस्थापिका में सदस्य संख्या आपसे पूछता है तो आप उनसठ यानी उनहत्तर कहेंगे, जिसमें से सैंतीस सरकारी और बत्तीस गैर सरकारी थे। इस गैर सरकारी में से सत्ताईस चुनकर आए, जबकि पांच जो थे वो नॉमिनेट किए गए थे, नामित किए गए थे। और इन सत्ताईस जो चुन करके आए थे उसी में से आठ सीटें हम लोगों ने मुस्लिम लीग के लिए रिजर्व कर दी। यानी धर्म के आधार पर चुनाव में, निर्वाचन में आरक्षण, सीटों का रिजर्वेशन, ये सारी व्यवस्था उसी वक्त शुरू हुई। और इसी बात को लेकर के लॉर्ड मार्ले ने मिंटो को लिखा कि हम नाग के दांत बो रहे हैं और इसके नतीजे बहुत भयानक होंगे। और इन नतीजों की भयानकता का अंदाजा आपको 1947 में तब हो पाया जब आपका देश धर्म के आधार पर टूट गया। यानी जब मोहम्मद अली जिन्ना की उस जिद के आगे और हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के नेहरू प्रेम के आगे ये देश अपने एकीकृत स्वरूप को बनाए रखने में सक्षम नहीं रह पाया और टूट गया। और वो दरार जो उस वक्त हमारे सीने पर पड़ी, वो दरार आज एक बहुत चौड़ी खाई में तब्दील हो चुकी है, बहुत चौड़ी खाई में बदल चुकी है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए ये सारी बातें आप सबको स्पष्ट हैं। लियोनेल कर्टिस का नाम याद रखिएगा। लियोनेल कर्टिस भारत में द्वैध शासन का जनक माना जाता है, यानी कि आपकी मंत्रिपरिषदीय और मंत्रिमंडलीय व्यवस्था के प्रतिपादक के रूप में हम सभी लियोनेल कर्टिस का नाम याद रखते हैं। मुस्लिम लीग का गठन आप जानते हैं ढाका में हुआ था, तीन लोग थे, जिसमें पहला नाम आपके नवाब सलीमुल्लाह का, दूसरा नाम मोहसिनुल हक का और तीसरा नाम वकार, वकारुल मुल्क का था। तो ये तीन नाम आपको ध्यान रखना है और इन्हीं तीनों ने ही लॉर्ड मार्ले से मुलाकात की थी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। हमारी मुलाकात कल आपसे अपने समय पर होगी। समय है शाम के चार बजे का, तो I think कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। समय ध्यान रखिएगा और पूरे उत्साह से, पूरे जोश के साथ जुड़े रहिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों को इन जानकारियों को कन्वे करिए, पढ़िए और पढ़ाइए। अशोक, आपको फिर से मेरी ओर से शुभकामनाएं, क्योंकि पीसीएस की परीक्षा में आपके कॉन्स्टिट्यूशन के लगभग सारे सवाल सही हैं, तो ये एक बहुत ही सुखद समाचार है और आपके निष्ठा और समर्पण का प्रतीक है जो आप अपने विषय के प्रति रखते हैं। तो दोस्तों कल तक के लिए मैं आपसे अनुमति चाहूंगा। कल इसी समय, इसी मंच से, इसी उत्साह के साथ हमारी आपसे फिर मुलाकात।